नमस्कार, स्वागत है आपका मॉम्स किचन में। आज मैं बना रही हूँ rajasthani kalmi vada. इसे चने की दाल से बनाया जाता है और ये बाहर से बहुत ही कुरकुरा और अंदर से सॉफ्ट होता है। तो चलिए बनाते हैं जल्दी से kalmi vada. Kalmi vada बनाने के लिए मैंने ली है 1 कप भीगी हुई चने की दाल। इसे मैंने रात भर पानी में भिगो दिया था और सुबह इसे छानकर इसका पानी निकाल दिया है। अब इसे मिक्सर जार में डालकर बिना पानी के दरदरा पीसना है। इसका एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। इसमें कुछ कुछ दाने दाल के रहने चाहिए। अब इसे एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेंगे। इस दाल के वड़ों का टेस्ट बहुत ही अलग लेकिन टेस्टी होता है। अब इसमें डालेंगे 1 कप बारीक कटे हुए प्याज, 2 चम्मच बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1 चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन, 1 चम्मच किसी हुई अदरक, स्वाद अनुसार नमक, 1 चम्मच लाल मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाते हैं तो इसकी क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। चौथा चम्मच हल्दी पाउडर और चौथा चम्मच गरम मसाला। अब इन सभी को अच्छी तरह से मिला लेंगे। वड़े बनाने के लिए कलमी दाल मसाला तैयार है। अब थोड़ा सा मसाला अपने उंगलियों पर लेंगे और इसे दबाकर इसका फ्लैट गोल शेप बनाएंगे। इसी तरह हम पहले सभी वड़ों को बनाकर प्लेट में रख लेते हैं। जब भी हम ये वड़े बनाएंगे तो मसाला तैयार करने के बाद हमें इसे हाथों हाथ बनाकर तलना होता है। अगर हम मसाला तैयार करने के बाद उसे छोड़ देंगे तो हमारा मसाला गीला हो जाएगा और वड़े अच्छे नहीं बनेंगे। अब हमें इन वड़ों को तलना है। इसके लिए हम एक कढ़ाई में तेल डालकर उसे गर्म करेंगे और एक एक करके हमारे सभी वड़े कढ़ाई में डाल देंगे और इन वड़ों को मीडियम फ्लेम पर डीप फ्राई करेंगे। अगर आप ये वड़े ऑयली नहीं खाना चाहते हैं तो इससे आप OTG या माइक्रोवेव में बेक भी कर सकते हैं। एक तरफ से वड़े सिक चुके हैं, अब इन्हें पलटकर दूसरी तरफ से सेकेंगे। दोनों तरफ से वड़े सिक चुके हैं। अभी हमने इन्हें हल्का सेका है क्योंकि हम इन्हें दोबारा सेकेंगे। सभी वड़ों को हम एक प्लेट पर निकाल लेंगे। अब इन सभी वड़ों को हम दो भागों में काट लेंगे। आप चाहें तो इसके लंबे लंबे स्ट्रिप्स पे काट सकते हैं।
इस तरह दोबारा काट कर फ्राई करने से ये वड़े बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। वड़े कटकर तैयार है। अब हम इन्हें दोबारा फ्राई करेंगे। अब वड़ों को दोबारा फ्राई करने के लिए हम उसी कढ़ाई में वड़ों को डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। वड़े तलकर अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गए हैं। तो ये देखिए बनकर तैयार है हमारे राजस्थानी कलमी वड़े। अब गर्मा गर्म इसे बनाइए, चाय के साथ खाइए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।